आज मैं आप सब्सक्राइब करने वाली हूँ रूपीज 100 के अंडर जो किसी के लिए भी अफूरड़ेबल है कोई भी टीनेजर कॉलेज़ गॉइंग गर्ल और कोई भी मतलब जादा इंवर्स नहीं कर सकता है अपने प्रॉडक्स के लिए वो इन प्रॉडक्स को परचेस करक हैं तो मैं आप सबको बहुत सार प्रॉडक्स दिखाने वाली हूँ तो चलिए मुझे स्टार्ट करते हैं सी टी एंग क्लीनिंग टोमिंग मॉस्ट्राइजिंग यह वो स्टेप हैं जो हम इन स्किन केर में फॉलो करते हैं और हम इन स्किन केर्स को मॉनिंग एंड क्लीनिंग के लिए हमें फेस वाश की जरूत होती है तो यहाँ पर में पास हैं यह दो फेस वाश यह दोनों ही फेस वाश हुआ वो अल्ब्स के फेस वाश है तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी यह है इन मलबेरी एं रोस पेस्ज वाश इसका जो प्राइस है वह है 39 और इस face wash की जो features हैं वो यह है कि यह हमारे skin के pH pH level को balance रखता है refresh करता है हमारे skin को और हमारे skin को moisturize रखता है dry नहीं करता है तो यह 79 रुपीज में पढ़ा है after discount अगर आपको 99 रुपीज में भी ही मिलता है तो यह बहुत ही अच्छा face wash है आप इसको use कर सकते हैं अगर आपको यह महना लगता है तो आप इसकी जिए पतांजली के face wash भी use कर सकते हैं जो भी आपको 40 से 50 रुपे के असपास मिल जाएगा और यहां पर यह दूसरा face wash भी मेरे पास है earth goodness का इसकी quantity भी 100 ml है और इसका जो price है इसका जो price इसमें दिया हुआ है इसका प्राइज इसमें कहीं मुझे शोर रही हो रहा है इसकी tories की shelf life है but after discount यह मुझे मिला है 89 रुपीज में I think 99 रुपीज का है यह but after discount 99 रुपीज में ही मिला है skincare में second step होता है toning का हमें अपनी face को after wash tone करने की ज़रूरत होती है इसके लिए हमें toner अप्लाय करना चाहिए toner अप्लाय करने से यह benefit होता है कि हमारी skin के जितने भी open pores होते है वो minimize हो जाते है और हमारी skin के texture में भी मतलब हमारी skin का जो texture होता है तो हमारी skin का जो texture होता है तो toner में हमारे पास available है यह Himalya का refreshing and clarifying toner और यह 100 ml की bottle है और यह मुझे पड़ा है जो toner है यह मुझे 76 रुपीज का पड़ा है और इसका जो price इसमें mention है वो 95 रुपीज मेंशन है इसके टूएस की shelf life है और 100 ml की quantity है और यह all skin type के लिए toner में हम rose water भी apply कर सकते हैं यहां पे मेरे पास earth goodness का यह rose water है यह rose water मैंने जिस चेक करने के लिए है कि यह कितना effective है और इससे पहले मैं पतांजरी का rose water करती थी और यह जो rose water है इसकी जो quantity है वो 50 ml की quantity है 50 ml आप देख सकते हैं इतना मिलेगा आपको और इसकी जो quantity sorry इसका जो price है इसका जो price है वो इसमें कहीं मुझे दिख नहीं रहा है बड़ इसका जो मुझे जो पढ़ा है वो 59 रुपीज का पढ़ा है यह और इसकी टूर्यस की shelf life आपको मिल जाएगी 59 का है लेकिन अगर आप पतांजली का लेंगे तो पतांजली का आपको इससे बड़ा बाटि मिलेगा और हम रोस वाटर यूज करते हैं एक और रोस वाटर यूज करते हैं उसका ना मुझे यार नहीं आ रहा है 67 रुपीज में आपको 100 एवे 100 एवे की बड़ी बाटि मिलती है तो आप उसको भी यूज कर सकते हैं यह जस्त मैंने चेंक करने के लिए था इसलिए मैं आपके साथ शेयर किया है प्रशुराइजर में तीसरा स्टप होता है स्कीन को मौश्यूराइजर करने का आप अपनी मन पसंत क्रीम जेल क्रीम से अपलाई कर सकते हैं यहां पर मेरे पास यह अर्ट्स गुद्नेस का सैंडल वूड जेल है और यह 30 ग्राम की क्वांटि में है यह मुझे 59 रूपीस का पड़ा है और आफ्टर डिसकाउं 59 रूपीस का पड़ा है इसकी जो मुझे 75 रूपीस इसमें लिखी हुई है और यह 2 एस की शेयर फ्लाइ जो हमको 100 रूपीस के अंदर मिल जाते हैं जाए वो बतांजरी का हो या आप हिमालिया का ही ले लीजिए वो सब आपको अंदर 100 रूपीस आपको मिल जाएगा स्किन केर में दो स्टेप और होते हैं जो हम डेली पेसिस पे नहीं कर सकते हैं वो स्टेप हैं स्पेस को स्क्रब करने का और फेस पे पेस पैक लगाने का यह जो दो स्टेप हैं यह हम डेली बेसिस पे नहीं करते हैं क्योंकि अगर हम इन स्टेप्स को डेली बेसिस पे फॉ तो मेरे पास जो हम यह स्क्रबिंग होती है वह हमें हफ्ते में एक बार करनी चाहिए लेकिन अगर आपका फिल्ट का काम जादा है आप मार्केट में ज्यादा जाते हैं तो आपको हफ्ते में 2-3 बार स्क्रबिंग और फिल्स बैक अपलाय करना चाहिए उससे आपके और मेरे पास में स्क्रबिंग के लिए दो शक्रब और हम यह हैं रहे हैं बाहए और चाहिए यह मेरे पास में लेकिन निकलते हैं तो दो का सेंडल वुड फेस क्रब यह हमारे टैन रिमोवल में हेल्प करेंगा यह वाले स्करब और पायोटिक का जो यह स्क्रब है यह 75 रुपीज का है और इसका 50 ग्राम इसकी पॉंटिटिटी है बट यह मुझे आफ्टर डिसकाउंट यह मुझे आफ्टर डिसकाउंट 74 रुपीज का पड़ा है 75 रुपीज का है 74 का मुझे यह बढ़ा है और 30 ग्राम की पॉंटिटी है इसकी और और यह मुझे पढ़ा है 69 रुपीज का यह मुझे 69 रुपीज का पढ़ा है जो कि नहीं चोटा चा पैकेट है आप दूसरे ही नूज कर सकते हैं करण के बाद में हमें अपने फेस बेक लगाना होता है उसके लिए मेरे पास यहां पर रूप मंदरा के दो फेस बैक हैं पहला फेसबैक है मेरे पास मुलतानी टीपन फेसबैक यह इसके 60 ग्राम की क्वांडिटी है यह हमारे स्किन के डेड़ स्किन को निकालता है और यह 87 रुपीज इसकी MRP है बड़ यह फेसबैक मुझे पड़ा है 70 रुपीज का यह फेसबैक यह फेसबैक मुझे 70 रुपीज के बड़े है और दूसरा फेसबैक है कि यह हल्दी चंगन का इसके भी 60 ग्राम के क्वांडिटी है यह भी मारे स्किन को ही निकालता है और 87 रुपीज इसका प्राई है आप्टर डिसकांट ही 70 रुपीज का पड़ा है तो यह दो फेसबैक है है यह मैंने अभी तक यह भी तक दोने कि यह डिवकाल के लिवेस के लिवी एब करने के लिए क्वाक्त न की अब यह मैंने और अगर आपे कोई भी कमेंट और कोई भी सजेशन हैं तो प्लीज मुझे कमेंट बोक्स में बताएं थैंक यू बाई